हेलो फ्रेंड्स, आज भी हम सेट चैप्टर ही पढ़ेंगे। सेट चैप्टर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है और कुछ थ्योरी है, वो हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। देखो पहला क्वेश्चन क्या है, write the solution set. Solution set लिखना है, मतलब किसका, इक्वेशन का। ये आपको क्या दी है, कोई इक्वेशन दी है जो कैसी है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का आपको रोस्टर फॉर्म में क्या लिखना है, सॉल्यूशन सेट लिखना है। सॉल्यूशन सेट क्या होगा, सॉल्यूशन सेट का मतलब है जो भी इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के सॉल्यूशन आएंगे, जो इसके फैक्टर आएंगे, जो इसकी एक्स की वैल्यूज आएंगी, वो क्या होंगी, हमें एक सेट के अंदर रखनी होगी, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, इस इक्वेशन को सॉल्व करना होगा। X square plus x minus two is equals to ये इक्वेशन है, ठीक है। सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले देखो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, वन, कांस्टेंट नंबर क्या है इसमें टू, कांस्टेंट जिसमें एक्स नहीं है क्या है टू, वन और टू की मल्टीप्लाई करते हैं कितना आएगा, टू आया। अब इस टू के ऐसे फैक्टर करो, अगर इस कांस्टेंट नंबर के सामने माइनस है, ठीक है, अगर इसके सामने माइनस है तो इसके ऐसे फैक्टर करो कि उनको माइनस करने पर यहाँ जो नंबर है वो मिल जाए। एक्स के साथ क्या नंबर है मल्टीप्लाई में, कुछ नहीं, मतलब वन है, तो यानी इस टू के ऐसे फैक्टर करो जिनको माइनस करने पर ये वन मिल जाए। तो टू के फैक्टर क्या हुए, वन इंटू टू, और टू में से अब इन दोनों फैक्टर को टू में इन दोनों फैक्टर को घटा दो, टू माइनस वन कर दिया तो आपको क्या मिलता है, वन मिलता है। तो वही काम आपको करना है, प्लस टू एक्स, तो इस वन को हम क्या लिखेंगे, two minus one, x minus two is equals to zero. X square plus x की मल्टीप्लाई दोनों के साथ हो जाएगी, ये तो आपको सॉल्व करनी एटलीस्ट आती ही होगी, है ना। तो एक्स स्क्वायर, अब क्या करेंगे, देखो इन दोनों टर्म में से एक्स कॉमन आ गया, एक्स कॉमन आ गया, यहाँ पे कितने एक्स हैं, दो, एक एक्स बाहर ले लिया तो एक एक्स बचा, प्लस टू एक्स में से एक्स तो बाहर ले लिया, क्या बचा सिर्फ टू, फिर इन दोनों में से माइनस कॉमन ले लिया, ठीक है, क्या बचा, एक्स बचा, प्लस का टू बचेगा क्योंकि ये दोनों माइनस तो बाहर आ चुके हैं ना, एक्स प्लस टू बचा इज इक्वल्स टू जीरो। अब ये एक्स प्लस टू कॉमन आ रहा है, ये बाहर ले लिया, जब इसको ही बाहर ले लिया तो क्या बचा सिर्फ एक्स माइनस वन। तो इस इक्वेशन के कितने फैक्टर बने, एक्स प्लस टू और एक्स माइनस वन, ठीक है। जब इन दोनों को जीरो के बराबर रखोगे तो क्या होगा, या तो ये ज़ीरो होगा या ये ज़ीरो होगा। मतलब अगर कोई दो चीज़ मल्टीप्लाई में है और उनका आंसर आपको ज़ीरो मिलता है तो दोनों में से एक ना एक तो ज़ीरो होगी ही, हो सकता है दोनों भी ज़ीरो हो, तो x प्लस टू को भी ज़ीरो के बराबर रखेंगे, x की वैल्यू माइनस टू आएगी, x माइनस वन को भी ज़ीरो के बराबर रखेंगे, x की वैल्यू वन आएगी। तो आपको क्या मिला, वन और माइनस टू मिला। तो इसका सॉल्यूशन सेट क्या बन जाएगा, a is equals to one और माइनस टू, या माइनस टू और वन भी आप इसे लिख सकते हो। तो इस इक्वेशन का ये क्या बन गया, सॉल्यूशन सेट, ठीक है। नेक्स्ट आपको क्या दिया है question, write the set x such that X is a positive integer, x जो होगा आपका पॉजिटिव होगा, ठीक है। एंड एक्स स्क्वायर, उस नंबर का जब आप स्क्वायर करोगे तो वो 40 से कम आएगा। रोस्टर फॉर्म में हमें लिखना है, ठीक है। तो ए इज इक्वल्स टू ये लिखा जाएगा, ठीक है। हमें नहीं पता वो क्या है नंबर, हमने माना वन का स्क्वायर करते हैं तो वन आता है, चालीस से कम है। टू का स्क्वायर करते हैं तो कितना आता है, फोर आता है, चालीस से कम है। थ्री का स्क्वायर करते हैं नाइन आता है, चालीस से कम है। फोर का स्क्वायर करते हैं सिक्सटीन आता है, चालीस से कम है। फाइव का स्क्वायर करते हैं ट्वेंटी फाइव आता है, चालीस से कम है। सिक्स का स्क्वायर करते हैं थर्टी सिक्स आता है, चालीस से कम है। सेवन का स्क्वायर करते हैं फोर्टी नाइन आता है, चालीस से कम नहीं है, मतलब सेवन के पास हम जाएंगे ही नहीं। हमारा काम यहाँ तक ख़त्म हो गया, ठीक है। इसने कहा है कि x वो नंबर है जिसका स्क्वायर सेट आपको बनाना है, इसका, किसका, x का। लेकिन x के पास क्या गुण है, क्या प्रॉपर्टी है x के पास, x एक ऐसा नंबर है जिसका स्क्वायर करने पर चालीस से कम आएगा और होना चाहिए पॉजिटिव, क्योंकि अगर आप minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six का भी स्क्वायर करते हो तो चालीस से कम मिलेगा, लेकिन माइनस वाले इंटीजर हमें नहीं लेने हैं, सिर्फ हमें पॉजिटिव इंटीजर ही लेने हैं, ठीक है। तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक one two three four five six. अब आप सोच रहे होंगे कि हमने ये स्क्वायर वाले क्यों नहीं रखे, स्क्वायर वाले हमें नहीं रखने हैं, हमें x देखना है। x हमने क्या माना था, वन, उस वन का स्क्वायर किया चालीस से कम आया। फिर हमने x माना टू, उस टू का स्क्वायर किया चालीस से कम आया, ठीक है। फिर हमने माना थ्री, थ्री का स्क्वायर किया चालीस से कम आया, फोर माना, फिर, फिर फाइव, फिर सिक्स, और उनका स्क्वायर करके देखा चालीस से कम आया, ठीक है। तो ऐसा सिर्फ सिक्स तक ही हो रहा है, तो इसका सेट बनेगा इतना। एक्स स्क्वायर वालों का सेट नहीं बनाना, एक्स का सेट बनाना है, लेकिन एक्स के पास प्रॉपर्टी क्या है कि उसका स्क्वायर करने पर चालीस से कम आना चाहिए। तो वो एक्स हमारे क्या हो गए, वो एक्स हमारे ये हो गए, ठीक है। लिखने का तरीका यही है, कर्ली ब्रेसेस में one two three four five six, ठीक है। ये हो गई इसकी रोस्टर फॉर्म। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट इसमें आपके पास आता है Empty set. Empty set वो सेट होता है which does not contain any element, जिसके अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं होता है, उस सेट को हम क्या कहते हैं, Empty set. Empty set को आप कैसे डिनोट करते हो, Empty set को फाई से डिनोट करते हो। कर्ली ब्रेसेस में फाई रख करके डिनोट नहीं करते हैं हम, ठीक है, इस ऐसे डिनोट नहीं करते हैं। Empty set का मतलब है इसके अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं है, कोई भी एलिमेंट नहीं है तो उसको हम डिनोट करते हैं या तो फाई से या फिर सिर्फ कर्ली ब्रैकेट दिखाएंगे ऐसे, ठीक है। कर्ली ब्रैकेट के अंदर अगर आप फाई को रखते हो तो वो गलत होगा, ठीक है। आपको क्या दिखाना है, Empty set को हमेशा फाई से दिखाना है या सिर्फ कर्ली ब्रैकेट से, ठीक है। अब Empty set का एग्जाम्पल क्या है वो देख लेते हैं।
कोई सेट है A x such that x, x तो हमें पता है, ये इसकी दे रखी है डेफिनेशन, ये आपको सेट बिल्डर फॉर्म दे रखी है, ठीक है। एक्स एक नेचुरल नंबर है, नेचुरल नंबर 1 2 3 4 5 6 इस टाइप के, ठीक है। 4 से बड़ा है, 4 से है बड़ा मतलब 5 हो सकता है, 6 हो सकता है, 7 हो सकता है, ठीक है, लेकिन 1 2 3 नहीं हो सकता। लेस देन 5 और क्या है 5 से छोटा, 4 से तो बड़ा है और 5 से छोटा है। जब 5 से छोटा है तो 6 और 7 का तो मतलब ही नहीं है। 5 से क्या है छोटा, 4 से बड़ा है, है कैसा नेचुरल नंबर। 4 और 5 के बीच में क्या कोई नेचुरल नंबर होता है? नहीं होता। 4 और 5 के बीच में बहुत सारे रियल नंबर आपको मिलेंगे, ठीक है, रियल नंबर इन दोनों के बीच में बहुत सारे मिलेंगे, लेकिन 4 और 5 के बीच में कोई भी नेचुरल नंबर नहीं होता। तो जो एक्स की आपको डेफिनेशन दी है वैसा एक्स तो कोई एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो इसका मतलब है एक ऐसा सेट है फाई, Empty set है, फाई से हम उसे डिनोट करेंगे। इसी तरीके से x such that x square minus two is equals to zero, इसको सॉल्व करो, x square is equals to two, ठीक है। जब इधर से 2 हटाओगे तो इधर पावर में, अ, इधर 1 बाई रूट चला जाएगा, एक्स स्क्वायर है, इधर से रूट टू हटा, पावर हटाओगे तो इधर क्या आ जाएगा, ये अंडर रूट में। एक्स की वैल्यू कितनी मिली, अंडर रूट टू, और अंडर रूट वाले सारे क्या होते हैं, इरेशनल नंबर। अगर आप अंडर रूट में किसी नंबर को सॉल्व नहीं कर पा रहे हो, अंडर रूट में टू, टू को आगे आप सॉल्व ही नहीं कर सकते और तो वो इरेशनल हो गया। अगर आपने अंडर रूट फोर लिखा है तो अंडर रूट फोर का मतलब है two into two. Under root से बाहर लाने के लिए, उस फोर को बाहर लाने के लिए पेयर, अ, फोर को लिखा टू इंटू टू, इन दो में से एक टू बाहर आ जाएगा। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं, तो ये इरेशनल नहीं हुआ, ठीक है। अगर इस फोर को मैं सॉल्व ही ना कर पाती, इस टू को मैं क्या लिख सकती हूँ, इस टू को किसी ऐसे नंबर का मल्टीप्लिकेशन लिख सकती हूँ कि दोनों सेम हो, नहीं लिख सकते। फोर को ऐसे नंबर का मल्टीप्लिकेशन लिख रही थी कि दोनों सेम थे तो एक टू बाहर आ गया था, ठीक है, जोड़े में से एक बाहर आ जाएगा, ये हट जाएगा, लेकिन टू को ऐसा कुछ लिख ही नहीं सकते, तो ये क्या है, इरेशनल नंबर, ठीक है। बट एक्स क्या कहा है, रैशनल कहा है। रैशनल क्या होते हैं, पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होते हैं, Q is not equals to zero. ये क्या कहा है, रैशनल, बट ये क्या है, रैशनल, तो ऐसा कोई नंबर एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो बी भी क्या हुआ आपका, Empty set हुआ, ठीक है। X such that x is an even prime number. पहली बात तो प्राइम नंबर क्या होते हैं, प्राइम नंबर आपके टू से शुरू होते हैं, two three five seven eleven thirteen, जो या तो खुद से डिवाइड हों, या तो खुद से डिवाइड होंगे या फिर वन से, ठीक है। जैसे फोर है आपका, फोर आपका वन से भी डिवाइड होगा, टू से भी होगा, फोर से भी होगा, ये एक्स्ट्रा आ गया हमारे पास। तो ऐसे नंबर थ्री है आपका, वन से डिवाइड होगा और थ्री से, और किसी से डिवाइड होगा ही नहीं। तो जो नंबर आपके सिर्फ खुद से और थ्री, खुद से और वन से डिवाइड होंगे वही आपके प्राइम नंबर होते हैं। Even prime number, even prime number सिर्फ आपका टू होता है, ठीक है। पूरी जितनी भी काउंटिंग होती है सिर्फ और सिर्फ एक टू ऐसा नंबर है जो इवन भी है और प्राइम भी है, तो एक्स एज that x क्या है, इवन प्राइम नंबर, ठीक है, वो तो हमें मिल गया 2, बट ग्रेटर देन 2, 2 से बड़ा तो कोई भी इवन प्राइम नंबर होता ही नहीं है। अब चेक करके देख लेना खुद भी, 2 से बड़ा कोई भी इवन प्राइम नंबर नहीं होता, ठीक है। तो ये भी कैसा सेट हुआ आपका, फाइव, EMPTY SET हो गया। D x such that x square equals to 4, x is odd. जैसे ही आप इसको सॉल्व करोगे एक्स की वैल्यू आपको प्लस माइनस टू मिलेगी। एक्स का है ऑड, ऑड मतलब 1 3 5 7 9 11 13 इस टाइप का, ऐसा तो मिलेगा ही नहीं। 4 को जब सॉल्व करोगे प्लस माइनस टू मिलता है, और 2 क्या है, इवन नंबर है, 2 क्या है, इवन नंबर है। जो, जो 2 से डिवाइड होते हैं वो क्या होते हैं, इवन नंबर। जो 2 से डिवाइड नहीं होते वो आपके ऑड हो जाते हैं। तो ये तो 2 से डिवाइड हो रहा है, 2 तो ऑलरेडी इवन होता है, बट इसने क्या कहा है, ऑड। तो ये भी क्या हो गया आपका फाइव। अगर यहाँ पर इवन लिखा हुआ होता तो फाइव नहीं होता, ठीक है, फिर ये दोनों एलिमेंट आ जाते, लेकिन इसने बोला है ऑड, ऑड बोला है तो डी हमारा क्या हो जाएगा, डी भी हमारा EMPTY SET और फाइव हो जाएगा। तो ये था हमारा EMPTY SET की डेफिनेशन। नेक्स्ट आपके पास आता है इसमें FINITE SET और INFINITE SET। FINITE SET में क्या होता है, FINITE SET में जितने भी उस सेट के अंदर एलिमेंट्स होंगे उनको आप गिन सकते हो, वो क्या होंगे, काउंटेबल होंगे। तो FINITE SET ऐसे सेट होते हैं जिसमें क्या हो, काउंटेबल नंबर ऑफ एलिमेंट्स होते हैं। INFINITE SET वो होते हैं जिसमें अनकाउंटेबल हो, मतलब जिन्हें आप गिन नहीं सकते हो, ठीक है, अनकाउंटेबल नंबर ऑफ एलिमेंट्स उसके अंदर होंगे। जैसे FINITE SET के एग्जांपल ये रहे, जैसे ए कोई सेट है, इसमें सिर्फ 1 2 3 4 5 सिर्फ 5 ही एलिमेंट है, तो हम गिन पा रहे हैं, तो ये हो गया आपका FINITE SET। बी, बी के अंदर वॉल्स का सेट बनाया हुआ है, ए ई आई ओ यू, सिर्फ 5 ही होते हैं, तो ये भी क्या है, FINITE है, गिन पा रहे हैं। सी, सी सेट ऐसा है, देखो 1 2 3 comma up to so 100 तक जा रहा है, इसकी एक लिमिट है, ये कहाँ तक जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ 100 तक ही जा रहा है, मतलब इसमें 100 ही नंबर्स होंगे। ये लिख के ही तो दिखाया है, ऐसा ऐसे थोड़ा ही ना हम 1 से लेके 100 तक की काउंटिंग लिख के दिखाते, ऐसा तो नहीं है। तो 1 2 3 सिर्फ कहाँ तक, 100 तक जा रहा है। अगर ये 100 ना होता और ये डॉट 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 करके ऐसे ही ख़त्म होता तो ये INFINITE SET बन जाता, ठीक है। लेकिन इसने कहा है कि ये 100 तक ही जा रहा है, तो इसमें क्या है, लास्ट में इसकी लिमिट दे दी है, तो ये भी कैसा है, FINITE SET है, क्योंकि हम इन्हें गिन सकते हैं, 100 ही होंगे इसमें, ठीक है। लास्ट में बताएगा कहाँ तक जा रहा है तो वो होगा FINITE। लेकिन अगर कॉमा लगा के डॉट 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 लगा दी जाती है तो ये क्या है, नेचुरल नंबर का सेट है, 1 2 3 कॉमा लगा के डॉट डॉट डॉट, मतलब नेचुरल नंबर है, आगे तक काउंटिंग कहीं तक भी जाएगी, हमें नहीं पता इसके अंदर कितने नंबर्स हैं, तो ये क्या हो गया आपका INFINITE SET। इसी तरीके से इंटीजर्स, इंटीजर्स में क्या है, डॉट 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 पता नहीं कहाँ से आ रहा है, minus three minus two minus one zero one two three up to पता नहीं कहाँ तक जा रहा है, ठीक है। तो ये भी कैसा है, एक INFINITE SET है। तो ये आपका FINITE SET और INFINITE SET में डिफरेंस हो गया। नेक्स्ट आपके पास आता है SINGLETON SET। SINGLETON SET में क्या होता है, SINGLETON SET वो, वो सेट होते हैं जिसमें सिर्फ एक ही एलिमेंट होगा, ठीक है। जैसे ए, ए के अंदर सिर्फ 1 है, एक ही एलिमेंट है, बी के अंदर 3 है, एक ही एलिमेंट है, माइनस वन है इसके अंदर, इसके अंदर ए है। तो इन सब में क्या है, इन सारे सेट में सिर्फ एक ही एलिमेंट है, तो ये कैसे हो गए आपके SINGLETON SET हो गया। नेक्स्ट आपके पास आता है इक्वल SETS. इक्वल SETS वो होते हैं जब दोनों सेट जो होंगे वो बिल्कुल सेम होंगे, ठीक है। जैसे पहला सेट है 1 2 3 4, एलिमेंट्स उसके सेम होने चाहिए, आगे पीछे हो सकते हैं। 1 2 3 4 को हमने 3 1 2 4 लिख दिया, एलिमेंट्स तो सेम है, 1 2 3 4 ही इधर है, 1 2 3 4 ही इधर है, भले ही आपने आगे पीछे करके लिख दिया हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्या होना चाहिए, बस एलिमेंट्स अगर सेम हैं, ठीक है, तो वो क्या है आपका इक्वल SETS कहलाएंगे। इसमें भी 4 एलिमेंट है, इसमें भी 4 एलिमेंट और चारों क्या है सेम, तो ऐसे सेट आपके क्या कहलाएंगे, इक्वल सेट। इस क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में हम सेट के बारे में आगे जानेंगे, ठीक है।